अची कैसे हो आप सब मैंने आपको बोला था ना कि मैं अपने स्टोर रूम का एक मेक ओवर लुक आप सब के सामने लेकर आऊंगी तो चलिए काम करना शुरू करते हैं यह रूम तो मैंने आपको दिखा दिया था ना पहले वाली वीडियो में कुछ इस तरीके से सेट कर दिया था यह देख लीजी आप तो यह तो काफी सुन्दर लग रहा है मुझे तो यह रूम अच्छा लग रहा है इसकी डेकॉरेशन भी अच्छी लग रही है जो दूसरा मैं वो भी देखिए कुछ इस तरीके से काफी स्पेस हो गया है पर स्टोर रूम बहुत मैसी हो रखा है मैं आपको दिखाती हूं इसकी हालत देखो तो मतलब मैंने काफी टाइम हो गया मुझे था कि बहुत अच्छे से ढंग से करना पड़ेगा बट काफी दिनों से आगे तक सुनाई देती है मतलब मेरे आंकों के सामने वो दिखाई देते हैं तो ना आप में से कुछ कह रहे थे कि ना भूल जाए आगे बढ़िये मैं मानती हूं कि आपकी बात आप यही चाहते हो कि मैं मूव ओन करूं लेकिन पता है कि आप एक बास सोचो जिस इनसान के साथ पूरी जिन्दिगी बिताने का सोचा हो जिस इनसान से इतना जादा प्यार किया हो उस इनसान को मतलब नहीं भूला जाता वो इनसान नहीं भूला जाता बस यह है कि अब अपनी जिम्मेदारियान इभाती हूं अपना काम वाम करती हूं पूरा दिन बीजी रहती हूं तो दिन ठीक रहता है खाली बैठते हैं तो दिमाग थोड़ा सा पुरानी चीजों में चला ही जाता है तो यहां पर आप देखिए मैंने क्या कर रही थी अलमारी के उपर जिसे नोट बुक्स वगेरा किताबे रखी हुई थी उन पर थोड़ी धूल जम गी थी तो अब मैं क्या क आपू को तो ममी ले गए थे और यहां पर देखो मैं डस्टिंग करने लग रही हूं और आप भी सोचोगे कि आज पता नहीं क्या मन में आई कि आज बाल खुले चोड़ लिए एक्चुली मेरको जहां तक मुझे याद है आप भी देखते हो मैं करीबन करीबन 10 महीने से त बाल भांद के तो अभी थोड़ा ठंडा मुसम है हलकी हलकी सर्दी आ रही है तो इतना ज्यादा गर्मी नहीं लगती तो मैंने वैसे ही बस शोग में ऐसी बाल खुले चोड़ लिए मैंने का चलो देखते हैं बाल कभी तो खुले ओपन भी चोड़ लेने चाहिए तो यहां पसंद था जब भी मैं यह वाला सूट पहनती थी ना तो सनी मुझे बोल देते थे कि नीधी यह वाला सूट मत पहन बड़ा ही अजीब सा लगता है एक्चली सनी कहते थे कि ना जो कपड़े होते हैं उनका एक मैटीरियल होता है जरूरी नहीं होता कि महंगा ही कपड़ा प पहना गर तो मैं यह सूट ना बहुत ही निपहनती थी मैंने आज भी बस वैसली सामने दिखा और थोड़ा सा ना पहले मेरे आता नहीं था यह थोड़ा लूस सा हो रख है ।ो मैंने वैसली पहन लिया क्योंकि पूरी बाजुका था हलकी हलकी ठंड भी रहती है तो वैसली पहन लिया और ये देखिए मैलमारी के उपर ये जो लेकर आई थी ये छोटे-छोटे से बास्किट से उतो इसमें सारा समान अपना धंग से जचा के लगा रही हूँ ताकि टाइम से जब भी हमेरे को मिलना आओ तो मिल जाया करें अपने घरो में एक बच्चा रो रहा है मेरे को ऐसे लग रहा है जिसे मेरा विहान रो रहा है तो यह देखो आप यहां पे ना मैंने ऐसे इसे मेरे पास तीन रखे हुए पर्फ्यूम मैंने एक बाहर निकाल लिया बाकी दो अंदर रख दे जब यह खतम मुझे का फिर दूस कोर्णर है मैं आपको दिखाती हूँ यहां पे भी मैंने एक लोशन निकाल के रख दिया है इसके अंदर मेरे थोड़े से इरिंग्स वगएरा है इसमें मेरा थोड़ा सा मेक अप का समान है आपको पता ही है थोड़ा छुटपूर समान लिप्स्टिक वगएरा इसमें भी म सूद्वें को है रख दिया है और इसमें मेरी साबुन और पार उसमें करता है मैं निकाल लिए भी इन को आपकी सारा भीест अरी है काम कोमेंट्स आ रहे थे कैने यह शरखेत शप्तिम नहीं रख रहा हूँ जमीन पे अच्छा नहीं लग रहा है इसको नहीं कि आप मेज की उपर रख दो तो मैं यही काम करने वाली हूँ अब तो यह ब्लैंकेट वगेरा मैं बाद में देखूंगी पहले ना लेकिन यह थोड़ा सा भारी लग रहा था मुझे तो पहले मैं यहां से जगा बना लेती हूँ यह मेज थोड़ी मुझे खाली करनी पड़ेगी फिर यहां पर यह ट्रंक अच्छे से आ जाएगा तो एक बार के लिए तो मैं सारा समान बस नीचे रख रही हूँ उसके बाद बाद में जचाओंगी तो यह मेरे पापा जी की र तब से ना मतलब मैं एक्सरसाइज वगरा कम कर रही हूँ लेकिन पहले मैं रेगुलर करती थी तो यह देखिए यह सारा समान मैं यहां से हटाने लग रही हूँ और इसके बाद मैं यहां पे काम करूँगी यह ट्रंक ना उठा के इसको ना मेज पे लगा देती हूँ और से पहले मैं मेज को थोड़ा सा डस्टिंग कर रही हूँ क्योंकि मेज बे धूल मिटी जादा हो रखी थी तो मेरे को लगा चलो आज धंग से अच्छे वाला मैं आपको बहुत सुंदर बना के दिखाने वाली हूँ आज स्टोर रूम बहुत अच्छा लग रहा था क्योंकि अच्छली मैं यह काम इसलिए भी निपटा रही थी क्योंकि कल मुझे शादी में जाना है मेरी फ्रेंड है उनकी सिस्टर है ना सबसे छोटी सिस्टर उनकी शादी है तो मेरे को इन्वाइट किया हुआ है तो मेरे को एक बार काम हो जाए स्टोर रूम का प्रोपर उसके ब पूरा काली करने लग रही हूं क्योंकि मैं फिर नए सीरे से अच्छे से जचाऊंगी और देखो आज बाल खुले छोड़ ली है मैंने बार बार ना मेरे बाल ऐसे मेरे को ना वह रहा था सुहानी रहे थे आदत नही है ना खुले बाल छोड़ने की बिल्कुल छूट सी ग करके अच्छे से लगा दिये ट्रंक पूरा भर गया और यह जो कोर्णर था यह ना खाली रह गया था तो इसमें मैंने अपने जो नोर्मल घर के कपड़े होते है ना पजामा टी-शिर्ट वो लगा दिये तो इसको तो मैं बंद कर देती हूं जाणी न सारे के सारे जैसे रात को ओडने के रिजाई ब्लैंकेट्स टो गए रहा है वो मैं इस कमरे में रख दीए नै सफाइ ना तो ना मुझे ऐक कागश मिला तो मैं उसको कोल के देखा मैंगा क्या ए ये तो देखा मैंने सनी का ना सर्टिफिकेट था हम समझी तो मैं वैसी इसको ओपन करके देखने लगी और मेरी आंको मेना स्टाइम आसू आ गये थे उदासी हो गई थी मैं मतलब थोड़ा मूड खराब हो गया था मैंने क्या यार मतलब मैंने लाइफ में सोचा नहीं था कि मेरे को इस तरीके का कागश भी देखने को मिलेगा तो इस यहां से उठा रही हूं क्यांकि यह पाओ में रखी हुई रुए है ना तो जैसे हम चारे होते हैं तो हमेशा पाओ में लग जाती है मेरे तो मैं इसको कोने पे लगा दी है उसको और यह जो पीछे आपको दिख रहे है यह चावल हैffen चावल का कड़ अ ही है ने यह ठाव् पैकिट कोलेंगे और यहां पे लगभग मैने अलमारी मम्मी की जचा दी थी और अब मैं क्या कर रही हूं यह छोटा सा यह नहीं हो था चावल रखने का यह डबा सा मामा जी दे कर गए थे तो मैं इसको ना अलमारी के ऊपर लगा रही हूं क्योंकि यह जगा गेर रहा था औ और अभी इसका कोई यूज नहीं है यह खाली है अभी इसमें कुछ नहीं अडाला हुआ तो मैं लगा कि एक दो चीज़े ना अलमारी के ऊपर भी रख सकते हैं इससे भी थोड़ा सा स्पेस बनेगा कोई घर छोटा है तो थोड़ा सा देख कर ही चलना पड़ेगा तो यहा लगबग ऊपर का सारा काम हो गया था तो अब हम क्या करते हैं जाडू लगारी हूं मैं तो मैं यहां बैट के ना में समान देख रही थी कोई कीमती समान ना चला जाए और यह मेरा इंडक्शन का कूकर है देखो इंडक्शन का वह एचुल है जिसका मैं यूज बिलकुल भ पानी तो गरम हो सकता है लेकिन फिर भी थोड़ा डर लगता है एक बर थोड़ा घर सेट हो जाए उसके बाद तो यूज कर लूँ अभी लगता है कि कई मैं चला के बैठू और विहान हाथ बगरा डाल ले पानी में कुछ इस तरीके थोड़ा डर लगता है तो यह ना पोल पान डाल के दे दो या फिर कभी बजार जाते है तो ना बार-बार ना उनसे भी लेना अच्छा नहीं लगता मुझे एक बो बैग ना अपनी लेके चले जाओ तो ठीक रहता है क्यों वेस्टेज करवानी ना तो यहां पर देखो यह लग भग थोड़ा सा सामान हो रहा था ठीक हो रहा था और आप मुझे कमेंट करके बताईए का सूट कैसे लगते है वैसे नो मेरे पैर पतले-पतले हैं मतलब जिस हिसाब से मतलब मेरा वेट है ना मतलब इस थरीके से है कि मेरे पाओं पतले लगते है और पेट पे है थोड़ा सा बैली फैट है मेरे और यह साइड में टरंक उठाने के बाद काफी जादा स्पेस बन गया है ना कमरे में तो यहां पे विहान बाबू भी आ गए थे दो तिन घंटे हो गए थे तो मम्मी ले आये थे विहान को मम्मी बोलते कि यह अब नहीं रुक रहा था तेरे भी ना तो मैं ही ले आई तो यहां पे क काम में इतनी व्यस तो रखी थी सुबह से मैं काम में सफाईयों में लगी हुई थी कभी घर का काम किया कभी स्टोर रूम ठीक किया तो पूरा दिन कब निकल गया पता ही नहीं चला तो मैं अभी तक तो गई नहीं हूँ मम्मा और के तो अभी आपसे बात कर रही थी तो अ थेखने काम है समान को खिंडाना, तो यह क्या करता है, देखो अभी क्या करेगा, यह सारे कपड़े निकाल निकाल के यहां पर फैंक देगा, तो छोटा बच्चा है, बच्चों की ही होती है, जो दिल पे प्यारी लगती है, तो चलीए, मैं इस वीडियो का यहीं पर एंड कर अब मैं अपने बच्चे को संभाल लेती हूँ देड़ दो घंटे से लगी हूई हूई इसी कई काम निप्टाए है आज पर हो गया बाकी आप देख लीजिए एक सेकिन में आपको दिखा आजा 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 ममा के पास आजा मैं आपको बाकी दिखा देती हूँ एक सेकिन फिल्म एक वीडियो का मैं एंड करूँगी तो यह देखिए यह जगा काफी यहां पर स्पेस है और यह दूसरा रूम है तो काफी डेली कुछ ना कुछ करे जा रही हूं मतलब मेरे को यह लग रहा है कि हाँ घर अच्छा लगन जाब रूखती है गाजर मतली सब्जी एराइक अच्छा देख लो आपको चलिए अपना द्यान रकिए बाइपाय ठीक केर